नमस्कार सुगत है सिम्डेगा समाचार के यूट्यूब चैनल में जिन सजस्यों को हमारे द्वारा किसी परकार का साहता और मदद की आवशक्ता हो तो हमारे description में संपूर्ण डिटेल दी गई है आप उसके माध्यम से सिम्डेगा समाचार से संपर्ख कर सकते हैं चलिए दिन भर की छोटी बड़ी सभी परकार की खबरों का अपडेट शुरू करते हैं भारती जंता पार्टी सिम्डगा जिला के नव निर्मित कार्याले का सुब आरम आज राश्टिय अध्यक्स जेपी नड़ा के करकमलो द्वारा ओनलाइन माध्यम से होगी इस दोरान सांसर्ज पति निदी ने बताया कि बढ़ती हुई वेस्विक महामारी कोरोना वारस को लेकर भीडभाण का आयोजन नहीं किया गया है वहीं साथगी पूर्ण तरीके से सोसल डिस्टेंस के साथ आउनलाइन उधगाटन कारेकरम होगा वहीं जल्डेगा में जैसल पेलेस की और से बागवानी मित्रों को प्रसिक्षन दिया गया इस दोरान उन्हें बिर्षा हरित ग्राम योजना के तहत चल रहे आम लगाने के योजना के संबंद में जैसल पेलेस की और से प्रसिक्षन दिया गया इस दोरान सभी मित्रों को जानकारी दी गई कि किस प्रकार से खेती करते हुए उनत की सिमका हमें फसल का लाब मिल सकेगा ताकि इसका फायदा होगा वहीं कोले बीरा प्रकंट प्रसासन की और से लगातार कोले बीरा प्रकंट छेतर में घूम घूम कर लोगों के मास्क तथा सोसल डिस्टेंस का पालन करा रही है वहीं कई दुकांदार ऐसे भी पाए गए जहां पर सोसल डिस्टेंस का पालन नहीं हो रहा था ऐसे दुकानदारों को चीनित करते हुए उन्हें COVID-19 की जुर्माना 500 रुपया भरवाया गया साथी चेतावनी दी गई कि भाईश्य में अगर दुबारा इस परकार का करते हुए पाए गए तो ऐसे लोगों पर कड़ी करवाई की जाएगी वहीं सिम्डेगा जिला के कुर्डेक थाना चेतर आंतरगत कुर्डेक के हिठमा मोड के समीप अन्यंत्रित होकर दो मोटर साइकल में आमने सामने में टकर हुई जिसमें तीन लोग घायल हो गए बताया जा रहा है कि इसमें से एकम मैना बड़ा सिम्डेगा के फुल्चन नामक बैकती है वहीं तीन आदमी कुर्डेक थाना चेतर के हैं जिसमें तीनों लोग सुरक्षित हैं और उनका इलाज चल रहा है वहीं अनुमंडल पतादिकारी कुंवर सिंग पहार ने प्रेस कॉंफरेंस आयोजित करते हुए सभी पत्रकारों से कहा कि जिले में कहीं पर भी आवेज सराप की बिक्री या चुलाई के संबंद में जानकारे मिलती है तो इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दे आवशक की जाएगी उन्होंने कहा जिला में किसी भी परकार से अवेस सराप का कारोबार को फलने फूलने नहीं दिया जाएगा इसके लिए आम जनों को भी जागरूप होने किया सकता है वहीं सांसत प्रतिनदी सुसिल सिर्वास्तों के दवारा कुर्डे प्रकंट छेत्र में विर अधिक से अधिक मातरा में वरिच्छ लगानी चाहिए ताकि लोगों को इसका भरपूर लाब मिल सके सिम्डेगा उपायत सुसांत गरों के दोरा फाइलेरिया आईडिये कारिकरम के तहत चलने वाले 10 अगस से 20 अगस तक फाइलेरिया रोधी दवा खिलाने के अभियान की स मुक्त कराते हुए मुक्त बनाया जा सके वहीं सिम्डेगा उपायवत ने अपने कारियाले काक्ष में जनता दरबार लगाते हुए सभी आम जनूगी समस्याओं को सुना इस दोरान उपावत के कार्याले पर सभी परकार के अलग-अलग मामले के लेकर लिखित आवेदन दियें जिस पर उन्होंने इन मामले को सुनवाई करते हुए सभी मामले को संबंदित पतादीकारियों से निस्पादन करने की बात कही साथ ही इस दोरान कई लिखीत मामले आएं जिस पर कारवाई भी की गई वहीं सिम्डेगा जिला के ठेटांगर थाना छेतर अंतरगत स्ट्रेफरल अस्पताल ठेटांगर में भी एक महिला नर्स को कोरोना पोजिटिव पाया जाने के बाद स्ट्रेफरल ठेट अस्पताल को सिल कर दिया है सिविल सर्जन ने कहा सुरक्षा के दृष्टि कौन से अस्पताल को बंद कर दिया गया है ताकि संकर्मन का फैलाव नाह वहीं उसके कौार्टर को भी पूरी तरह से सेनेटाइच किया गया डाक्टर एपी जे अब्दुलकलाम की पून्यतिती के मौके पर सिम्डगा विधायक भूसन बाड़ा के द्वारा अपनी आवाश में स्रधांजली कारकरम आयोजन करते हुए उसके तस्वीर पर मालयारपन किया गया इस दोरान उन्होंने कहा कि उनके जीवनी से हमें प्रेरना लेने की आवशकता है इस दोरान कॉंग्रेस कमिटी के जिलाध्यक्ष अनुप के सुरी मौजूद रहें तता उन्होंने भी उनके जीवनी पर परकाष डालते हुए प्रेरना लेने की बात कही जड़गा प्रकंट किसम की फसल का लाब भी ले सकते हैं। वहीं तमडा पंचायत में एक कोरोना पोजिटीब पाये जाने के बाद गाउं को पूरी तरह सील कर दिया था, जिसके बाद अज दूसरा दिन भी पूरी तरह से गाउं सननाटा रहा। वहीं तमडा पंचायत के मुख्या हीरा राम ने कहा कि लोग अभी भी सयम बरतें और अपने अपने घरों में रहें। अनावशक घूमने से महामारी का प्रशार फैल सकता है और इससे लोगों को भी काफी परसानी बढ़ सकती है। कुरडेग, हेटमा, तेतर टोली के समीप मोटर साइकल से आनियंतरी थोकर दो युवक पूल के निशेगीरे जिसके बाद 108 हेमुलेंस के मदद से सदरस्पताल सिम्डगा लाया गया जहां उसकी हालत को देखते वे रिम्स रेफर कर दिया गया। पताय गया कि ये लोग केरसाई कंजोबा के पहाड सडा निवासी थे जो की अनियंतरी थोकर दुरगटना गटित हुआ। यसी के साथ धन्यवाद आप सभी का दिन सुब हो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। कई परकंट की खबर छूटी है उसे उम्मीद करेंगे कि पूरा-पूरा खबर दे सकें।